बिस्मिल्ला राह्मान रहीम, असलाम वालेकुम नाजरीन, क्या हाल है गाईज, उमीद आप सब बड़ी होंगे और खुशाल होंगे, मेरा नाम है कुनाल, मैं हुशिवानी, वेलकम गाईज, हमाले इस चैनल पर जिसका नाम है, डिक्शन वाला कपल, गाईज, आज की वीडि का नाम है, फुल कुरान पैरा 4, उर्दू ट्रांसलेशन, कुरान शरीफ, उर्दू हिंदी ट्रांसलेशन, तो गाईज, मैं आपको बताना चाहूंगी, कि इसके हमने पैरा 3 तक पार्ट किये हैं, मतलब हमने सुना है, और जिस तरह से ट्रांसलेशन होती है, वो हमने देख करके कवर करते हैं, दो या तीन पार्ट में कवर कर लेते हैं, तो सुनते हैं गाईज, दा फैमली ओफ इमरान, अल-इमरान, तो पारा 4, पार्ट 1, नहायत रहम करने वाला है, तुम नेगी की मंजिल तक नहीं पहुंच सकते, चब तक अपनी महरूब चीज़ों में से, रा और जो कुछ भी इनफाख करोगे, खुदा उससे बिलकुल बाख़वर है, पनी इसराइल के तमाम खाने हलाल थे, सिवाए इसके जिसे तौरेत के नाजल होने से पहले, इसराइल ने अपने उपर मम्नू करार दे लिया था, अब तुम तौरेत को पढ़ो, अगर तुम इबराहीम का इतबा करो, वो बातल से किनाराकश थे और मुश्रिकी में से नहीं थे, बेशक सबसे पहला मकान जो लोगों के लिए बनाया गया है, वो मक्का में है, मुबारक है, और आलमीन के लिए मुझसम हिदायत है, इसमें खुली हुई निशानिया मकाम इबराहीम है, और जो इसमें ताखिल हो जाएगा, वो महफूस हो जाएगा, और अल्ला के लिए लोगों पर इस घर का हच करना वाजब है, अगर इस राह की इस्तदाद रखते हो, और जो काफिर हो जाए, तो खुदा तमाम आलमीन से बेनियास है, एए एले किताब, क्यों आयात इलही का इंकार करते हो, जबके खुदा तुम्हारे आमाल का कवा है, कहिए, एए एले किताब, क्यों साहिबान एमान को राए खुदा से रोकते हो, और इसमें कजी तलाश करते हो, जबके तुम खुद इसकी सिहत के कवा हो, और अल्लह तुम्हारे आमाल से गाफिल नहीं है, एए अगर तुमने एले किताब के इस ग्रोह की अदाद कर ली तो ये तुमको एमान के बाद कुफर की तरफ पंडा देंगे और तुम लोग किस तरह काफिर हो जाओगे जबके तुम्हारे सामने आयात इलाही की तलावत हो रही है और तुम्हारे दर्मियान रसूल मौजूद है और जो खुदा से वावस्ता हो जाए समझो कि इसे सीधे रास्ते की हिडायत कर दी गई इमान वालो अल्ला से इस तरह डरो जो डरने का हक है और खबरदार उस वक्त तक ना मरना जब तक मुसल्मान ना हो जाओ और अल्ला की रस्ठी को म milliseबूति से पक्ड़े रहो और आपस में तफर्का ना पैदा करो और अल्ला की निमत को याद करो तुम आपस में तश्मन थे उसमें तम्हारे दिलों में उलफत पैदा कर दी तो तुम उसकी निमत से भाईबाई बन गये और तुम जहन्नम के किना तो उसने तुम्हें निकाल लिया और अल्ला इसी तहां अपनी आयते पहान करता है कि शायद तुम हिदायत याफ़ा बन जाओ और तुम मेंसे एक ग्रोह को ऐसा होना चाहिए जो खेर की दावत दे, नेकियों का हुक्म दे, बुराईयों से मना करे और यही लोग निजाब याफ़ता है और खबरदार उन लोगों की तरह ना हो जाओ जिन्हों ने तफरका पैदा किया और वाज़े निशानियों के आजाने के बाद भी इक्तलाफ किया कि उनके लिए अजाब अजीम है तयामत के दिन जब बास चेहे सफेद होंगे और बास सियाह, जिनके चेहे सियाह होंगे उन से कहा जाएगा कि तुम एमान के बाद क्यूं काफिर हो गए थे अब अपने कौफर की बिना पर अजाब का मज़ा चको और जिनके चेहे सफेद और रोशन होंगे वो रह्मत अलाही में हमेशा हमेशा रहेंगे ये आयात अलाही है जिनकी हम हक के साथ तलावत कर रहे है और अल्लाह आलमीन के बारे में हरके जल्म نہیں चाता जमीन और आस्मान में जो कुछ है सब अल्लाग के लिए है और उसी की तरफ सारे उमूर की बाजगश्ट है तुम बेदरीन उम्मत हो जिसे लोगों के लिए मन्जर आम पर लाया गया है तुम लोगों को नेकियों का हुक्म देते हो और बुराईयों से रोकते हो और अल्ला पर एमान रखते हो और अगर एहले किताब भी एमान ले आते तो इनके हक में बेतर होता लेकिन इन में सिर्फ जंब मुमिनी है और अकसरियत फासिक है ये तुम को अजियत के अलावा कोई नुफसान नहीं पहुँचा सकते और अगर तुम से जंबी करेंगे तो मैदान छोड़ कर भाग जाएंगे और फिर उनकी मदद भी ना की जाएगी इन पर जिल्लत के निशान लगा दिये गए है ये जहां भी रहेंगे मगर ये के खुदाई एहद या लोगों के मौहिदे की पना मिल जाए ये गजब इलाही में रहेंगे और उन पर मसकनत की मार रहेंगी ये इसलिए के ये आयात इलाही का इनकार करते थे और नाहक अंबिया को गतल करते थे ये इसलिए के ये नाफरमान थे और जियातिया किया करते थे ये लोग भी सब एक जैसे नहीं है एहल किताब ही में वो जमात भी है जो दीन पर काइब है रातों को आयात इलाही की दिलावत करती है और सच्दा करती है ये अल्ला और आखरत पर इमान रखते हैं नेकियों का हुक्म देते हैं पुराईयों से रोकते हैं और नेकियों की तरफ सबकत करते हैं और यही लोग सालिहीन और नेक किरदारों में हैं यह जो भी खेर करेंगे उसका इंकार ना किया जाएगा और अल्ला मुत्तकीम के आमाज से खूब बाख़बर है जिन लोगों ने कुफर इक्तियार किया उनके माल और अलाद कुछ काम ना आएंगे और यह हगली जहनुमी है और वही हमेशा रहने वाले है यह लोग जिन्दगानी दुनिया में जो कुछ खरच करते हैं इसकी मिसाल इस हवा की है जिसमें बहुत बाला हो और वो उस قوم के खेतों पर किर पड़े जिन्हों ने अपने उपर जल्म किया है और इसे तबाह कर दे और यह जल्म इन पर खुदा ने नहीं किया है बलके यह खुद अपने उपर जल्म करते है एए इमान वालो खबरदार गेरों को अपना रासदार ना बनाना यह तुम्हें नुखसान पहुचाने में कोई कोदाही न करेंगे यह सिर्फ तुम्हारी मुशक्कत और मुसीबत के खुआशबन है इनकी अदावत जबान से भी जाहर है और जो दिल में छुपा रखा है वो तो बहुत ज्यादा है हमने तुम्हारे लिए निशानियों को वाज़े करके बयान कर दिया है अगर तुम साहिवान अकल हो खबरदार तुम इन से दोस्ती करते हो और यह तुम से दोस्ती नहीं करते है तुम तमाम किताबों पर एमान रखते हो और यह जब तुम से मिलते हैं तो कहते हैं कि हम एमान ले आए और जब अकेले होते हैं तो गुस्से से उंग्लिया काटते हैं पेगंबर आप सलल्लाहु अलिह वालही वसल्म कह दीजे कि तुम इसी गुस्से में मर जाओ खुदा सब के दिल के हालास से खुब बाख़बर है तुम्हें जरा भी नेकी मिले तो इन्हें बुरा लगेगा और तुम्हें तकलीफ पहुँच जाएगी तो वह खुश होंगे और अगर तुम सबर करो और तक्वा इख्तियार करो तो इनके मकर से कोई नुफसान नहोगा खुदा इनके आमाल का आता किये हुए है उस वक्त को याद करो जब तुम सुबह सबेरे गर से निकल पड़े और मुमिनीं को जंग की पोजिशन बता रहे थे और खुदा सब कुछ सुनने वाला और जानने वाला है और उस वक्त दो गरों ने सुस्थी का मुझाहरा करना चाहा लेकिन बच गए कि अल्लह इनका सरपरस था उस वक्त जब आप सलिल्लाहु अलेह वालही वसल्म मुमिनीं से कह रहे थे कि क्या ये तुम्हारे लिए काफी नहीं है कि खुदा तीन हजार फरिष्टों को नाजल करके तुम्हारी मदद करे यकीन अगर तुम सबर करोगे और तक्वा इक्तियार करोगे और तुम तक आ जाएंगे तो खुदा पांच हजार फरिष्टों से तुम्हारी मदद करेगा जिन पर भादुरी के निशान लगे होंगे और इस इमदाब को खुदा ने सिर्फ तुम्हारे लिए बशारत और इत्मनान गल्ब का सामान गरार दिया है वन्ना मदद तो हमेशा सिर्फ खुदा अजीज और हकीम ही की तरफ से होती है ताके कुफार के एक हिस्से को काट दे या इनको जलील कर दे कि वो रुस्वा होकर पलट जाए इन मौामलात में आपका कोई हिस्सा नहीं है चाहे खुदा तौबा अबूल करे या अजाब करे ये सब बहरहाल जालिम है और अल्लही के लिए जमीन और आस्मान की कुल काईनात है वो जिसको चाहता है बहुश देता है और जिस पर चाहता है अजाब करता है वो गफूर भी है और रहीम भी है एए एमान वालो ये दुगना चौगना सूथ ना खाओ और अल्ला से डरो के शायद निजात पाजाओ और उस आख से बचो जो काफिरों के वास्ते महिया की गई है और अल्ला और रसूल की अतात करो के शायद रह्म के गाबल हो जाओ और अपने परवर्दिगार की मगफिरत और इस जन्नत की तरफ सबकत करो जिसकी वुसत जमीन और आस्मान के बराबर है और उसे इन साहिवान तप्वा के लिए महिया किया गया है जो रहत और सक्ती हर हाल में इन्फाख करते हैं और घुसे को पी जाते हैं और लोगों को माफ करने वाले हैं और खुदा एहसान करने वालों को दोस्त रखता है वो लोग वो हैं कि जब कोई नुमाया गुनाह करते हैं या अपने नफस पर जल्म करते हैं तो खुदा को याद करके अपने गुनाहों पर इस्तखफार करते हैं और खुदा के अलावा कौन गुनाहों को माफ करने वाला है और वो अपने किये पर जान बूच कर इसरार नहीं करते यही वो लोग है जिनकी जजा मखफरत है और वो जन्नत है जिसके मीचे नहरे जारी है वो इसी में हमेशा रहने वाले है और अमल करने की ये जज़ा बेतरीन जज़ा है तुम से पहले मिसाले गुजर चुकी है अब तुम जमीन में सेर करो और देखो के छिकलाने वालों का क्या अंजाम होता है ये आम इंसानों के लिए एक बयान हकाइक है और साहिवान तक्वा के लिए हिदायत और नसियत है खबरदार सुष्टी ना करना मसाइब पर महजून ना होना अगर तुम साहिव एमान हो तो सर बलंदी तुम्हारे ही लिए और अगर तुम्हें कोई तकलीफ चुई लेती है तो कौम को इस से पहले ऐसी ही तकलीफ हो चुकी है और हम तो जमाने को लोगों के दर्मयान उलटते बलटते रहते हैं ताके ख़दा साहिवान एमान को देख ले और तुम्हें से बास को शोदा करार दे और वो जालिमीन को दोस्त नहीं रखता है और ख़दा साहिवान एमान को छाट कर अलग करना चाता था और काफिरों को मिटा देना चाता था क्या तुम्हारा ये ख्याल है कि तुम जन्नत में युही दाखिल हो जाओगे जबके ख़दा ने तुम में से जहाद करने वालों और सबर करने वालों को भी ना जाना तुम मौत की मुलागास से पहले उसकी बहुत तमना किया करते थे और जैसे ही उसे देखा देखते ही रह गए और मुहम्मद सल्लालाहु अलहे वालही वासलम तो सिर्फ एक रसूल है जिन से पहले बहुत से रसूल गुदर चुके है क्या अगर वो मर जाएं या गत्र हो जाएं तो तुम उटे पैरों पलट जाओगे तो जो भी ऐसा करेगा वो खुदा का कोई नसान नहीं करेगा और खुदा तो अनकरीब शुकर गुदारों को इनकी जजा देगा कोई नफस भी इजने परवर्दिकार के बगएर नहीं मर सकता सब की एक अजल और मुद्द मौयन है और जो दुनिया ही में बदला चाहेगा हम उसे वो देंगे और जो आखरत का सवाब चाहेगा हम उसे उसमें से अता कर देंगे और हम अनकरीब शुकर गुदारों को जजा देंगे वैसे कुरान जब से हमने स्टार्ट कर रही है तब से लेकर अब तक इसी बारे में बताया गया है कि अल्ला के ओपर जो इमान लाएगा उसके साथ क्या होगा और जो अल्ला के ओपर इमान नहीं लाएगा उसके साथ क्या होगा और जो अल्ला के ओपर इमान लाने के बाद मतलब पलट जाएंगे या बोलेंगे कि हमारा अल्ला पर इमान है लेकिन वो करेंगे कुछ और, तो उनके साथ क्या होगा, अभी तक यह जलता है, और इसमें ना, स्टार्टिंग में भी और अभी भी एक किताब का जिकर हुआ है, तोरात, पहले, पहले की बुख थी, तोरात, हाँ, तो वो कौन सी बुख थी, वो भी अस्मानी बुख थी, य हाँ, और जो कहते हैं कि जो पहले मेसेंजर जो आए हुआ है ना, वो यह तो जूश में आया है, या फिर उसमें आया है, किस्चिन में आया है, अच्छा, हाँ, मतलब की, यादा तर, जितने, जादा तर, सारे नहीं कहा रहा है, जादा तर कहा है, अच्छा, ठीक है, और न वैपार के लिए तो चर्च के पास एक बंदा था जो चर्च का पादरी था तो वहाँ पर वो बंदा कह रहा था कि हमारी आस्मानी किताब पे लिखा हुआ था कि एक ऐसा बंदा आया कि जिसके सर के ओपर बादल उसे फोलो कर रहा होगा तो उन्होंने वहाँ पर कह था और वो क्रिस्चन थे था हमारी आस्मानी किताब में यह लिखा हुआ था कि ऐसा होगा तो उन्होंने यह भी कहता है साथ में कि आप इनको यहां से ले जाओ और इनके उपर मतलब जो भी करेंगे लोग इनके जादा था खिलाफ होंगे तो और क्या बोगी थी मैं और जिन का जादा से जादा जिकर हुआ है कि मतलब यह एक बात बताएगा गाई इसमें लिखावा था कि जो नभीयों को भी मार दिया जाता था तो ऐसे कौन लोग थे कि नभी को भी मार देते थे उस समाज उस टाइम को जैसे अब हजरत आले से लाम कि आनम था उँका इसा हजरत इसा अब उनके भी हाथ और पेरे पे कहते हैं वो कीले ठोक ठोक दी थी तो लोग तो फिर उस टाइम के जमाने के होते ही होंगे जो बंदा अलग से हटके बात करता ना उसके खिलाफ हो जाते हैं अगर पूरा समाज एक तरफ चल रहा है और आप कुछ हटके बात कर रहे हो भले आपकी बात सच है जूटा फरर्क नहीं बढ़दा अगर कुछ आप हटके कर रहे हो तो आपके खिलाफ हो जाएंगे आप example लो कि Leonardo Da Vinci type ले लो या जो इननों ने उस time जो creativity की थी अपने एस से हटके चीजे कर दी तो इनका किनारा कर दिया कि नहीं भाई इनको अलग करो समाज से क्योंकि इनकी सोच अलग है तो हमारा समाज भी ऐसा जो सोच नहीं अपना सकता किसी की अगर सोच गलत है तो फिर अगर अलग है ना तो उसे कहते ह Florenластि कहते हैं वह सही हो उसे कहते है तुम गलत है और उसके सो उदुश्मन अलग से खड़ी और बिल्कुल दूत कि उनके बात उनको पता नहीं होता कि चीज ग्लत है यह ठीज़ों कि एस सोच पर लेकिन उनको बस अपने आपको समझाना कि नहीं ये कुछ नहीं हमारे सामने, ये गलत कर रहे हैं बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, तो एक इसमें मक्का के बारे में बताया गया है, कि सबसे पहले जो घर बना या अच्छा घर जो बना वो मक्का में ही था, हमुh- वो जरह बताई गही कामा शरीफ के बारे में बताया गए सुुखत के बारे में बताया गया और सुु॥ लेता है उसका क्या अंजाम वोगा सब अब अटाई गई भी जाना, दो straig cwang आस्काल की टैप में बीक प्लाइक लोग बढ़काते है रावाक। ऑश काल प्रची काफिए रहती हैं Tut सरफ हुआ है। यह आसका कर रहे और किसे करूएं तो उसमें कम्याद ढूंडते हैं और उन्हां यहां गलत कर दिया, यह गलत कर दिya तो वैसे तो सबसे ज़्यादा जिकर हमारे नभी कही हुआ है तो इस बहुत ज़्यादा important नभी हो रहे हैं आज तक जितने भी नभी रहे हैं क्योंकि यहां पर बोला भी क्या था कि मुहमद स्रालाहू अले वसलम एक नभी से बढ़के कुछ नहीं है यह वर्ड लिखे हुए है कि he is not क्या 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 सकते है मैं भूल गया वो क्या था उसका मतलब यही था कि यह एक messenger से बढ़कर कुछ नहीं है अगर इंका कतल हो जाता है या इनको मार दे जाता है इसका मतलब यह नहीं कि आप यह सब चीज़े करना छोड़ दे कि आफकोस वहां कुछ अलग वे में लिखा था बट उसका मतलब यही था कि अगर उनको कुछ हो जाता है in future तो ऐसा नहीं है कि आप पलट जाओगे आप किसी और चीज़ से यहां पर आयो आपने पूरा नमाज पढ़ने का सिस्टम या जो भी ये पूरा सिस्टम आप फोलो करते हो तो अगर जो बंदा बता रहा है कल को वो तो कि हर बंदा ना इस लाइफ में एक limited time के लिए आता है कोई भी हो भले नभी हो आप हो हम हो हम जिंदा हुए है पैदा हुआ है तो 80-90 हद 100 साल बाद हमने मरना ही मरना है ठीक है तो सच्चा ही है तो हम जाएंगे तो फिर नभी को भी जाना पड़ेगा हर किसी को जाना पड़ेगा तो एक का वाला यह था है कि अगर कल को नभी चले जाते हैं तो इसका मतलब यह नहीं कि आप उल्टा रिवर्स गूम जाओगे एक दम पीछे कि नहीं भाई जो हमें बताता था वो चला गया आप छोड़ो यह नहीं होना चीए यह एक मैंशन क्लियरी मैंशन है क्लियर मतलब जिस तरह से यह होता है ना कि आपके दादा पर दादा पर दादा होते हैं तो आपके दादा उनके पर दादा को फोलो करते हैं तो फिर आपके फादर अपने दादा को फोलो करते हैं फिर आप अपने फादर को फोलो करते हैं तो इसे तरह से फादर मान करकी नभी को follow करते रहे नभी को तो follow ही है जो नभी 1400 साल पहले आये और चले भी गए बट आप भी तक उनका नाम क्यों है क्यों क्योंकि कुछ बात थी जो लिखा है वह मौसुदा के सच है काफी चीजे सच हैं जुजो चीजे बताई हैं काफी केज में सच हैं तो अभी इतने सारे इतने लाखो करोड़ो है ऑवि तक जिंदा है। उनके ठोगों नाम अभी तक जिंदा हैं और आनगे वाले कहीं क्या घ्नतर लाखो करोड़ों साल, जितने भी साल तक इंसायत रहेगी, उनका नाम जिन्दा ही रहेगा, बिल्कुल तो चलते हैं गाइस सबील कुरान से थी ये वीडियो और हमारे से कुछ गुलती, मतलब जो हमें नहीं समझा रहा हो, तो आप हमें चैनल को भी सब्सक्राइब करिए, अगर आपको वीडियो अचा रगे तो लाइक कीजिए, कॉमेंट्स कीजिए और शेयर जरूर करिए, तो मिलेंगे आप से अगले पार्ट में तक तक लिए, अलाफिस